भजन करने वाले को आहार भौत शुद्ध चाहिए आहार का परिड़ाम भजन पर होता है आहार का प्रभाव भजन पर पढ़ता है मनुष जैसा आहार करता है वैसा उसका व्यवहार बनता है एक तो सीवी सीवी बात है करें आहार, शाक, फल और कंद भजन करने वाले को अपने भोजन में तीन चीज़े जरूर मिलानी चाहिए एक तो साख खाईए साख कहते हैं पत्ती वाली सबजियों को पालक है, बैती है, बत्वा है, चौलाई है, सरसों है ये जो पत्ती वाली सबजी होती है इसको कहते हैं साख, इससे पेटशुद होता है फल से मन्शुद्ध होता है, फल से मन्शुद्ध होता है, मौसम का फल, कीवी खाना जरूरी नहीं है, जो भी हमारे मौसम का फल है, ककड़ी है, कर्बूज है, आम है, बेर है, अमरूद है, हर मौसम में अनेक प्रकार के फल आते हैं, उससे मन्शुद्ध होता है, फलाहार करत प्रेवरत के दिन इसलिए ताकि मन शुद्ध हो जब शुद्ध मन होता है तब भगवान का नाम आता है और कंद कहते हैं जो जमीन में से निकलता है शकरकंद है आलू है शलजम है गाजर है मूली है जो जो नीचे से निकलते हैं उसे बुद्धी शुद्ध होती है विचार श मोजन में और यह सब सस्ते होते हैं भारत में मौसम में पैदा होने वाले फल इसे सब खा सकते हैं अब आप बिना मौसम के सेव खाओगे तो सो रुपे किलो मिले गई मिलेगा मौसम के फल खाईए इसे शुद्ध होता एक तो यह आहार है बंधो अद थोड़ा ध्यान से सुन लेजे भजन जिससे बिगड़ता है अब मैं उस आहार की चर्चा कर रहा हूँ जब कोई सादू आहार बोलता है तो वेज और नौन वेज इसी पर ध्यान जाता है तो नौन वेज की चर्चा इसलिए नहीं करूँगा कि मैं मद्ध प्रदेश में बैठा हूँगा मद्ध प ज़्यादा शाकारी लोग यहांने अब एक आदा कोई दिली बिली नौकरी करता और फैसन में सीखी आया हो वो एक अलग विशे है लेकिन शाकार तो उस वर बात नहीं करूँगा फिर जब कोई सादू भोजन की बात करता है तो प्याज लहसन पर दिमाग चला जाता है कि म महारात जरूर प्याज लहसन की मना करेंगे मैं प्याज लहसन का पक्षधर भी नहीं हूँ और मैं उसका विरोधी भी नहीं हूँ और मैं ये मानने को तैयार नहीं हूँ कि जो प्याज लहसन खाते हैं वो भजन नहीं कर सकते हैं सर्वे करके देखो जो प्याज लहसन नही किसी को नहीं लगता और अगर मैं प्याज लहसुन पर प्रत्यबंद लगा दूं तो जितने यहां बैटे हो जादा से जादा 20 लोग ऐसे निकलोगे जो उस स्रेडी में आओगे बाकि तो लगबग लगबग सब कहीं न कहीं चलता ही अच्छा जो नहीं खाते हैं वो भी इसी सीमा से अलग हटकर बोल रहा हूं मेरी बात का अनर्थ मत लगाना इस समय मनुष्य भोजन सबजी और फल के नाम पर दूद और दही घी और मक्षन के नाम पर पनीर के नाम पर इतना जहरीला केमिकल खा रहा है फलों में सबजियों में अनाजों में खाद केमिकल दवाईया पूरा आदमी जहरिला हो रहा है अगर इससे जहर से बचना है तो जो न खाते हों वो प्याज लहसुन खाना सुरू कर दोगे तो बच जाओगे उसी में एक ताकत है जो इसको काट सकती है बागी किसी की ताकत नहीं इसका अनर्थ मतलगाना कि यह महाराज प्याज लहसुन का प्रचार करके गए इसका अनर्थ नहीं लगाना लेकिन यह ओशदी ओशदी के विसिलेशन नहीं किये जाता ओशदी सटकी जाती है अगर केमिकल से बच लेकिन जो नहीं खाते हैं वो खाना शुरू ऐसा मेरा कहने कारता है देखिए भोजन की ठाली का भोजन सात्विक चाहिए ठीक है लेकिन यह एक बार थो थोड़ावत 1920 हो भी गया भोजन की ठाली से लें बिगड़ा करता है बिगड़ता है जिससे भजन बिगड़ता है यह उसकी चर्चा कर रहुं और पकड़ में आ जाये तो एक भोजन होता है जो चोके में बनता है सुबह शाम ठाली में पर उसके खाये जाता है एक भोजन वो है जिसको हमारा शरीर हमारी इंद्रियां 24 गंटे करती हैं उस आहार को उससे भजन बिगड़ता है उससे जीवन बिगड़ता है कान भी आहार करते हैं आँख भी आहार करती है नाख भी आहार करती है हमारे शरीर का रोया रोया आहार करता है जैसे आपने भोजन तो छिलके वाली मुंग की दाल तोरई की सबजी और मिसी रोटी खाई है लेकिन आखों ने टीवी पर कामुक नग्न चित्र देख लिए वो भीतर बस गए और जब भी आख बंद करके ध्यान करो गई शाम सुन्दर तो गाइब हो जाएंगे उल जलूल बाते ध्यान में आने लगेंगी ये भजन को बिगाड़ती है भोजन की थाली का तो आहार सात्विक था लेकिन कानों ने कामुक संगीत सुन लिया आरती तो गाइब हो जाती है वही गीदमन गुनगुनाने लगता है वो हमारे मन को विक्रत करता है किसी की शादी में गए लोग उत्यज़क परफ्यूम लगा-लगाके आते है उत्यज़ना पेदा होती है उससे वहाँ अपने उत्यज़क परफ्यूम सुन लिये रिश्चदारों में जाकर लोट कर आए उत्यज़ना से पाग्ल हो गए घर में पागलों का सा विभार करने लगे तो ये जो 24 घंटे इंद्रियों के द्वारा आहार हो रहा है, कान के द्वारा संगीत का आहार हो रहा है, आखों के द्वारा द्रश्य का आहार हो रहा है, नाक के द्वारा गंध का आहार हो रहा है, रोयों के कारण स्पर्श का आहार हो रहा है, जुवहा के कारण से वानी का आहार हो रहा है स्वाद का आहार हो रहा है बंधू भजन ये बिगाड़ता है प्याज लहसुन भजन नहीं बिगाड़ते हैं बेकार की बात मों ज्यादिया है प्याज लहसुन से भजन नहीं बिगड़ा करता बिगड़ता है इन से मुझे राम जी का आप जनम भी जल्दी कराना है मेरी एक बात अगर मान सकते हो तो हाला क्या मानोगे नहीं लेकिन मेरी कहना मजबूरी है मैं केवर भगवान के भैसे बोल रहा हूँ मुझे वो डाटे के कम से कम बोल तो देता कोई तो मान लेता ये मुझे मालूम है कि मेरी बात आप मैंसे एक भी नहीं मानेगा लेकिन पंद्रे दिन प्रयोक करके देख लीजे आपको फायदा हो तो पालन करना नहीं फायदा हो तो मुझे दसगाली देके शुरू कर देना हुसे जिनको भजन करना है जिनको भजन करना है वो मेरे निवेदन से केवल एक महीने केवल एक महीने अपने सोने वाले कमरे में से टेली वीजन हटा दीजे केवल एक महीने मैं यास पीच से बोल ला हूँ कुम्ह में बोल ला हूँ संतों की नगरी में बैच कर बोल ला हूँ और बहुत अनुभव और अधिकार से बोलना हूँ, जिसके सोने वाले कमरे में टेली बीजन लगा है, वो कभी भजन कर ही नहीं सकता वहले जगत गुरु के आजन बर क्यों बैठा होगा, संभव ही नहीं, प्रश्न ही पैदा नहीं होता है, इसलिए सारे घर में टीवी लगा जीने में लगा दो, रसोई घर में लगा दो, पूरे घर में टीवी लगा दो, सोने वाले कमरे से एठा दीजिए, एक महीने के एवल प्रयोक करके देख लीजिए, एक महीने के बाद नहीं होगा, अपनी घर में लगा यह मैं कम मना कर रहा हूँ, लेकिन दवाई एक दम मत रेकिए एक बार उसका सेवन करके देखिए फाइदा हो बंधो मैंने सारी दुनिया को सुधारने का ठेका नहीं लिया है और न मैं सुधार के लिए निकला हूँ लेकिन मेरी एक इक्षा जरूर है कि जो बैट कर कथा सुन रहे कम से कम उनके घर में भक्ती देख पुश्मकिल दस मुझे गाली देदना मुझे अच्छा लगेगा का रही आहार शाक फल बंदा का रही आहार चाक फल बंदा सुमी रही रम्म सचिदारंदा सुमी रही रम्म सचिदारंदा